नमस्कार दोस्तों, मैं दीपक शुक्ला आपका स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel A to Z banking information पर। दोस्तों आज के वीडियो में हम आपको राशन कार्ड KYC की जानकारी देने वाले हैं कि राशन कार्ड की KYC आप कैसे पूर्ण करेंगे, इसमें कौन कौन से दस्तावेज लगेंगे, आपको राशन कार्ड की KYC पूर्ण करने के लिए कहां जाना होगा, इसकी अंतिम तिथि क्या है, यानी किस डेट तक आप लोग राशन कार्ड की KYC करा सकते हैं। साथ ही साथ जो लोग शहर से बाहर रहते हैं, किसी दूसरे प्रदेश में रहते हैं, नौकरी करते हैं, वो लोग अपने राशन कार्ड की KYC को कैसे पूर्ण करेंगे। इसके साथ राशन कार्ड की KYC करने के क्या फायदे हैं, क्या नुकसान हैं, पूरी जानकारी हम आप लोगों को इस वीडियो के माध्यम से देने वाले हैं। यानी राशन कार्ड KYC को लेकर के आपके मन में किसी तरह का कोई भी डाउट नहीं रह जाएगा। मैं सारे सवालों के जवाब आप लोगों को इस वीडियो में देने वाला हूं। बस आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, वीडियो पसंद आ जाए तो वीडियो को एक लाइक कर देना। चैनल पर नए हैं, पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लेना, ताकि जैसे हम इस तरह का कोई भी दूसरा वीडियो अपलोड करें तो उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। चलिए शुरू कर लेते हैं। दोस्तों हम आप लोगों को बताना चाहते हैं कि पूरे देश में राशन कार्ड की KYC पिछले दो महीने से चल रही है। जी हाँ, पूरे देश में चल रही है, पूरे देश के सभी राज्यों में राशन कार्ड की KYC प्रक्रिया चल रही है। ऐसे में जो लाभार्थी हैं वो बहुत अधिक परेशान हैं कि हम अपनी राशन कार्ड की KYC कैसे करें, क्योंकि सभी जगह जो बड़े बड़े न्यूज़ चैनल के आर्टिकल हैं उनमें लिखा जा रहा है अगर आप लोग अपने राशन कार्ड की KYC को पूर्ण नहीं करेंगे तो आपका राशन कार्ड कैंसिल हो जाएगा, आपको जो फ्री राशन मिलता है प्रति महीने वो मिलना बंद हो जाएगा। तो दोस्तों हम आपको बताना चाहते हैं कि पूरे देश में तो चल रहा था, लेकिन उत्तर प्रदेश में राशन कार्ड की जो KYC की प्रक्रिया है ये पच्चीस जुलाई से प्रारंभ की गई है, यानी आज से सात आठ दिन पहले से राशन कार्ड की KYC शुरू हो चुकी है। अब ऐसे में उत्तर प्रदेश में बहुत तेजी से यह कार्य चल रहा है। इसकी लास्ट डेट की अगर हम बात करें तो तीस सितंबर दो हज़ार चौबीस है, यानी ये अगस्त का महीना पूरा है और पूरा सितंबर का महीना है, यानी दो महीने अभी भी आपके पास है राशन कार्ड की KYC को पूर्ण करने के लिए। अब दोस्तों आप लोग राशन कार्ड की KYC कैसे पूर्ण करेंगे, इसके लिए आपको जाना कहाँ होगा। तो दोस्तों हम आपको बताना चाहते हैं आपके गांव में जो राशन कार्ड डीलर हैं, या हो सकता है आपके पड़ोस के गांव में आपको राशन मिलता हो, तो उसके लिए कर क्या रहे हैं कि जो राशन कार्ड डीलर है ज्यादातर उनके पास मान लीजिए अगर पांच गांव हैं तो एक एक दिन निश्चित कर रहे हैं और एक दिन आपके गांव आते हैं, वहां पर एक कैंप लगाते हैं और उसमें सभी गांव वाले इकट्ठा होकर के अपनी KYC को पूर्ण करा लेते हैं। अगर वो ऐसा नहीं कर रहे हैं तो फिर आपको अपने राशन कार्ड डीलर के पास जाना होगा, यानी जहां से आपको प्रतिमाह राशन मिलता है उनकी दुकान पर आपको जाना होगा, वहीं पर आपको जाना होगा। उनकी जो पॉस मशीन है उस पर आपको बायोमेट्रिक देना होगा। और ये बहुत सारे लोग बता रहे हैं कि ऑनलाइन हो जाएगा, किसी ऐप से हो जाएगा, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होगा दोस्तों, आप लोग परेशान न हो।
किसी भी तरीके से आप लोग राशन कार्ड की KYC को पूर्ण नहीं कर पाएंगे। सिर्फ और सिर्फ जो राशन कार्ड डीलर है आपका, उसी के पास, उसी की पॉस मशीन से आपकी ई KYC पूर्ण होगी राशन कार्ड की। इसके अलावा अगर आप कहीं भी भटक रहे हैं तो बेकार है, ना ही किसी भी सी एस सी सेंटर में होगी, ना अन्य किसी जगह होगी, ना आप ऑनलाइन कर पाएंगे। तो इसके लिए आपको राशन कार्ड डीलर के पास ही जाना होगा। अब आपको लेकर के क्या क्या जाना है, तो दोस्तों हम आपको बताना चाहते हैं कि आपको अपना राशन कार्ड ले जाना है, यानी आपके राशन कार्ड की संख्या चाहिए और इसके साथ आपके पास में एक एक्टिव मोबाइल नंबर होना चाहिए। या तो वो मोबाइल नंबर लेकर के जाइए जो आपके राशन कार्ड में पड़ा हुआ है, या फिर आप कोई भी नया मोबाइल नंबर ले जा सकते हैं। उसके साथ ही साथ आपके परिवार का मुखिया होना चाहिए, उस राशन कार्ड में जो मुखिया है वो होना चाहिए, और उसमें जितने भी मेंबर हैं राशन कार्ड में वो सभी लोग एक साथ राशन कार्ड सेंटर पर पहुंच जाएं, यानी डीलर के पास पहुंच जाएं। वहां पर जैसे ही आपका जो राशन कार्ड डीलर है आपकी राशन कार्ड संख्या को अपनी डिवाइस पर डालेगा, उसके बाद ऑप्शन खुल जाएगा मोबाइल नंबर का। तो अगर आप चाहते हैं कि जो पुराना मोबाइल नंबर आपके राशन कार्ड में रजिस्टर है उसी पर ओ टी पी जाए, तो आप उसे बता दीजिए कि मेरा पुराना नंबर है। या फिर अगर आप चाहते हैं कि मैं कोई नया नंबर ऐड कराना चाहता हूं, मेरा पुराना नंबर बंद हो चुका है या बाहर है, किसी दूसरे के पास है, उस दशा में आप नया मोबाइल नंबर भी रजिस्टर करा सकते हैं। तो आप अपना नया मोबाइल नंबर बता देंगे, उस नंबर पर एक छह अंकों का ओ टी पी आएगा खाद्य विभाग की तरफ से। वो ओ टी पी जैसे ही आप उन्हें बताएंगे, अपनी डिवाइस में डालेंगे, तो उसके बाद आपके राशन कार्ड का विवरण आपके सामने ओपन हो जाएगा। जैसे ही उसमें वो परिवार का जो मुखिया होगा उस पर टैप करेंगे, तो उसके बाद ऑप्शन आ जाएगा बायोमेट्रिक का। मुखिया का बायोमेट्रिक लिया जाएगा, उस परिवार का जो भी मुखिया मालिक है। उसके बाद फिर बारी बारी से जितने भी सदस्य हैं उस राशन कार्ड में ओ टी पी सिर्फ एक ही बार डालना है। उसके बाद सभी को अपना बायोमेट्रिक देना है। सभी के आगे वहां पर नहीं का लाल रंग से निशान बना होता है। जैसे ही आपकी KYC पूर्ण होती जाएगी तो हाँ लिख करके आता जाएगा राइट में, और आपकी KYC पूर्ण होती जाएगी। बस इतनी सी प्रक्रिया है। तो आपको मोबाइल नंबर ले जाना है और इसके साथ आपको अपना राशन कार्ड नंबर ले जाना है। इसके अलावा कुछ भी लेकर के नहीं जाना है। पांच मिनट का एक काम है। एक राशन कार्ड की KYC करने में पांच मिनट से ज्यादा समय नहीं लगता है, यानी एक मिनट में एक मेंबर की KYC पूर्ण हो जाती है। अगर पांच मेंबर भी आपके राशन कार्ड में हैं तो पांच मिनट में आपकी KYC पूर्ण हो जाएगी। इतना करवा लेना है, आपको वापस चले आना है। अब बात आती है कि इसके क्या फायदे हैं, क्या नुकसान है। बहुत सारे लोग सोच रहे हैं कि हम KYC कराएं या ना कराएं। तो दोस्तों हम आपको बताना चाहते हैं, सबसे पहले तो यह समझ लीजिए कि सरकार KYC को क्यों करा रही है। तो दोस्तों इसका जो सीधा सा मतलब है वो ये है कि जब से राशन कार्ड बने थे, ये लगभग दो हज़ार दस ग्यारह में बने थे, तब से लेकर के अब तक बहुत सारे लोग मृतक हो चुके हैं। बहुत सारी जो बहनें हैं उनकी शादी हो चुकी है, बहुत सारी बहनें हैं जिनकी शादियां हो चुकी हैं, अपने ससुराल में रह रही हैं। तो वहां पर क्या है कि अभी तक उनको राशन जो मिल रहा था वो सभी मेंबर का मिल रहा था। हो सकता है कि आपके घर परिवार में एक या दो लोग अब तक मृतक हो चुके हों, या एक दो बहनों की आपने शादी कर दी हो, बेटियों की शादी कर दी हो, उस दशा में आपके परिवार में तीन या चार मेंबर कम हो चुके हैं, लेकिन राशन कार्ड में आपके सात मेंबर चढ़े हुए हैं, तो आपको सरकार की तरफ से प्रति महीने सात मेंबर का राशन मिल रहा है।
उस दशा में दोस्तों क्या होगा, जब आप ई केवाईसी करेंगे तो वहां पर जब आप बायोमेट्रिक देंगे जाकर के, तो जितने मेंबर होंगे, यानी जो लोग मृतक हो चुके हैं उनका बायोमेट्रिक नहीं लग पाएगा, जिन बहन बेटियों की शादी हो गई है वो अपने ससुराल में है तो उनका बायोमेट्रिक नहीं लग पाएगा, तो वो लोग यहाँ पर स्वतः ही इस राशन कार्ड से बाहर हो जाएंगे। तो सरकार यहाँ पर पहली चीज तो छटनी कर रही है कि कितने लोग मृतक हो चुके हैं, कितने लोगों की शादी हो चुकी है, अब राशन कार्ड में एक्चुअल मेंबर कितने हैं, वो चीज यहाँ पर देखी जा रही है। अब बात आती है कि बहुत सारे लोग अपने यहाँ शहर से बाहर रहते हैं नौकरी करने के लिए, कोई दूसरे प्रदेश में है। उस दशा में सरकार ने उनके लिए भी एक विकल्प दे रखा है कि वो वहीं से, जहां पर वो नौकरी करते हैं वहीं से अपने राशन कार्ड की केवाईसी करा सकते हैं, उनका राशन कार्ड रद्द नहीं होगा, उनका नाम राशन कार्ड की लिस्ट में बना रहेगा। वो विकल्प भी हम आपको आगे बताने वाले हैं। तो सरकार ने इसी वजह से इस केवाईसी प्रक्रिया को लॉन्च किया है, जिससे एक्चुअल डाटा पता चल जाए और एक्चुअल लोगों को जितना राशन की आवश्यकता है उतना ही राशन दिया जाए, कोई व्यक्ति गलत तरीके से किसी दूसरे व्यक्ति का राशन न ले सके। तो इस वजह से इस केवाईसी को किया गया है। अब बात कर लेते हैं इसमें आपका क्या फायदा हो सकता है केवाईसी कराने से। तो दोस्तों हम आपको बताना चाहते हैं, बहुत सारी जो बहनें हैं उनकी शादियां हो गई हैं, वो अब ससुराल पहुंच चुकी हैं और वो अभी तक चाह रही थी कि हमारा जो राशन कार्ड में नाम है वो मेरे मायके से कट जाए, मेरी ससुराल में जुड़ जाए, लेकिन ऐसा नहीं हो पा रहा था। क्योंकि प्रक्रिया लंबी थी, इस वजह से उनका नाम उनके मायके से राशन कार्ड से नहीं कट पा रहा था। तो अब लोग अब उन लोगों का नाम आसानी से राशन कार्ड से कट जाएगा, क्योंकि जब उन वो लोग केवाईसी अपने मायके में जाकर के नहीं कराएंगी, बायोमेट्रिक नहीं देंगी, तो स्वतः ही सरकार उनका नाम उनके मायके से काट देगी और जब उनका नाम कट जाएगा वहां से तो वो लोग ससुराल में अपना नाम आसानी से जुड़वा भी सकेंगी। तो कुल मिलाकर के ये एक बेनिफिट हो जाएगा। नुकसान की बात करें तो मैंने आपको पहले ही बता दिया कि अभी तक अगर आपको सात लोगों का राशन मिल रहा था, जबकि आपके घर में एक्चुअल पांच मेंबर हैं, तो अब पांच लोगों का ही राशन मिलेगा। आगे से सरकार आपको उतने ही लोगों का राशन देगी जितने लोग आपके घर में एक्चुअल रूप में हैं, जितने लोगों ने अपनी केवाईसी पूर्ण की है। अब दोस्तों हम बात कर लेते हैं जो लोग अपने गांव से बाहर रहते हैं, किसी दूसरे शहर में रहते हैं, किसी दूसरे प्रदेश में रहते हैं, वो लोग अपने राशन कार्ड की केवाईसी को कैसे पूर्ण करेंगे। तो दोस्तों हम आपको बताना चाहते हैं कि मान लीजिए उनके परिवार में पांच सात सदस्य और हैं, इसके अलावा कोई ऐसा भी सदस्य है जो बाहर रहता है, वहां पर वो अपनी ई केवाईसी को कैसे पूर्ण करेगा। यहाँ पर जो लोग रहते हैं गांव में उन लोगों ने तो केवाईसी पूर्ण कर दी है, लेकिन कोई ऐसा मेंबर है जो बाहर रहता है तो उसकी केवाईसी कैसे पूर्ण होगी। तो उसके लिए सरकार ने यह विकल्प बना रखा है कि वो राशन कार्ड की किसी भी डीलर के पास जा सकता है, यानी जहां पर भी वो रहता है। जिस तरह से वन नेशन वन राशन की व्यवस्था सरकार ने की है कि आपके पास राशन कार्ड है, आप देश के किसी भी कोने में राशन ले सकते हैं, उसी तरीके से आप देश के किसी भी कोने में हो अपने राशन कार्ड की ई केवाईसी करा सकते हैं किसी भी राशन डीलर की दुकान पर जाकर के। यानी वहां पर जो भी सस्ते गल्ले की दुकान हो वहां पर उसे जाना है, अपना राशन कार्ड नंबर देना है। गांव से आप राशन कार्ड नंबर पूछ लेंगे, राशन कार्ड नंबर वहां पर आपको देना है। उसके बाद ओ टी पी लेकिन उसी नंबर पर आएगा जिस नंबर पर परिवार के मुखिया ने अपनी केवाईसी पूर्ण की है। तो वो मोबाइल नंबर गांव में होगा, उस मोबाइल नंबर पर एक ओ टी पी आएगा छह अंकों का, वो ओ टी पी आप फोन के माध्यम से पूछ लेंगे और उस डीलर को बता देंगे। जैसे ही वो ओ टी पी सबमिट करेगा, आपके नाम के आगे आपकी केवाईसी में नहीं लिखा होगा, बाकी सभी सदस्यों के आगे हाँ लिखा होगा।
जैसे ही वो उस पर टैप करेगा तो फिर से एक बार उसी नंबर पर ओ टी पी आएगा। वो ओ टी पी एक बार फिर से आपको फोन करके पूछ लेना है और फिर से डीलर को बता देना है। जैसे ही वो ओ टी पी सबमिट होगा, आपका बायोमेट्रिक लिया जाएगा, आपकी केवाईसी पूर्ण हो जाएगी। यानी आपका राशन कार्ड अब पूरी तरह से कंप्लीट हो गया, क्योंकि पांच मेंबर ने गांव में करा लिया था, आप बाहर रहते थे, आप छठवें मेंबर हैं, आपने भी अपने राशन की ई केवाईसी को वहीं से करा लिया जहां आप रहते हैं। तीस सितंबर इसकी लास्ट डेट है, तो उससे पहले पहले आप सभी को ये काम कर लेना है। रही बात कि अब ये केवाईसी की लास्ट डेट बढ़ेगी या नहीं बढ़ेगी, तो मुझे तो ऐसा लगता है कि सरकार तीस सितंबर तक सभी की ई केवाईसी को पूर्ण करा रही है। उसके बाद सरकार एक मौका सभी को और देगी, चाहे वो दो दिन के लिए हो, चार दिन के लिए हो, आठ दिन के लिए हो, सरकार एक मौका सभी को और देगी कि जिन लोगों ने अपने राशन की ई केवाईसी पूर्ण नहीं किया है, जो लोग यहाँ नहीं थे या किसी कमी के चलते, मान लीजिए बहुत सारे लोग विदेशों में रह रहे हैं, तो उनकी कैसे पूर्ण होगी, तो उन लोगों के लिए भी एक मौका दिया जाएगा। तो वो लोग आकर के अपनी राशन की केवाईसी, चूंकि यहाँ पर व्यवस्था सिर्फ और सिर्फ बायोमेट्रिक के माध्यम से है, दूसरी कोई भी व्यवस्था नहीं है, ना ही ओ टी पी से आप लोग कर सकते हैं, ना किसी सी एस सी सेंटर से कर सकते हैं। आपको अपने राशन डीलर के दुकान पर जाकर के ही बायोमेट्रिक देना होगा, तभी आपकी केवाईसी पूर्ण होगी। तो वो लोग अगर उस डेट तक करवा लेते हैं तब तो ठीक होगा, अगर वो लोग नहीं कराते हैं तो राशन कार्ड से उनका नाम काट दिया जाएगा और उन लोगों का नाम उस राशन कार्ड से हट जाएगा। दोस्तों आशा करते हैं वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को एक लाइक कर देना। चैनल पर नए हैं, पहली बार आए हैं, इसी तरह के वीडियो आगे भी देखना चाहते हैं तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ में बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लेना, ताकि जैसे हम इस तरह का कोई भी दूसरा वीडियो अपलोड करें तो उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में किसी अगले इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।